आओ समझते हैं अपराध क्या है, अपराध क्यों होता है, अपराध से समाज पर क्या प्रभाव पड़ता है। हम सभी यह जानते हैं कि मानव एक सामाजिक प्राणी है जो समाज में रहना पसंद करता है। मानव अपने जीवन की शुरुआत से ही अपराध से परिचित है। अगर हकीकत में ये देखा जाए तो कोई भी ऐसा समाज नहीं है जिसमें अपराध की धारणा का जन्म नहीं हुआ हो। अपराध अलग अलग जगहों में अलग अलग रूप में हो सकता है। यदि देखा जाए तो मानव जीवन की व्यस्तता, लोकतंत्रात्मक पद्धति में सत्ता प्राप्ति की तीव्र इच्छा, मान प्रतिष्ठा और सर्वोपरि अकिंचनता आदि मनुष्य को आपराधिक प्रवृत्ति की ओर ले जाती है। इसी प्रकार मानव इतिहास को देखा जाए तब हमें पता चलता है कि मानव सभ्यता पर सबसे घातक और जघन्य कार्य स्वयं मानव द्वारा ही किए गए हैं। इससे यह मालूम होता है कि अपराध मानव समाज का एक अंग रहा है, यानी अपराध विहीन समाज की कल्पना एक कोरे सपने की तरह है। अपराध की धारणा सभी स्थान, समय व समाज में एक जैसी नहीं होती है। किसी स्थान, समय व समाज में जो कार्य अपराध माने जाते हैं, हो सकता है कि वही कार्य अन्य स्थान, समय व समाज में केवल त्रुटि या एक साधारण कार्य माना जाता हो। जैसे जैसे मानव की प्रगति व विकास हुआ है, वैसे वैसे अपराधों की मात्रा और स्वरूप में बदलाव आया है। अपराध किसे कहते हैं? अपराध का अर्थ अंग्रेजी भाषा में अपराध को crime crime कहा जाता है। ये लैटिन भाषा के शब्द क्रिमेन क्राइमेन से बना है, जिसका अर्थ निर्णय देना होता है। ग्रीक भाषा में क्रिमेन शब्द का अर्थ अलगाव है और संज्ञा के रूप में ये शब्द किसी निर्णय का बोध कराता है। अपराध की परिभाषा ऐसा कृत्य जो भारतीय दंड संहिता या यथा परिभाषित विशेष या स्थानीय विधि के अंतर्गत दंडनीय हो अपराध कहलाता है, अथवा ऐसा कृत्य या कार्य जिसके करने से किसी स्थान विशेष के कानून का उल्लंघन होता है उसे अपराध कहा जाता है। इसी तरह विधि द्वारा निषिद्ध घोषित किए गए मानव आचरणों को अपराध कहा जाता है। आसान शब्दों में अपराध crime एक ऐसा कार्य या कार्यों का संगठन है जिससे राज्य की शांति भंग होती है या हिंसा उत्पन्न होती है या साधारण जनजीवन दूषित होता है और जिसके लिए विधि में निर्धारित दंड की व्यवस्था की गई है। अपराध राज्य या व्यक्ति अथवा दोनों के विरुद्ध हो सकता है। कानून में अपराध क्या है? भारतीय दंड संहिता के अनुसार धारा 40 के खंड 2 व 3 में वर्णित अध्यायों और धाराओं में के सिवाय अपराध शब्द इस संहिता द्वारा दंडनीय की गई किसी बात का द्योतक है। अनेक विधिवेताओं और लेखकों ने crime की परिभाषा भिन्न भिन्न तरह से की है। उनका मानना था कि अपराध की समुचित परिभाषा देना एक कठिन कार्य है क्योंकि इसका क्षेत्र अत्यंत विस्तृत है तथा स्थान, समय व समाज के अनुसार crime में परिवर्तन होते रहते हैं, जिस कारण इसे एक परिभाषा में समझना संभव ही नहीं है।